Hello friends, welcome to pretty corner. और आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि दशा माता की पूजा के लिए, घर में पूजा करने के लिए आपको क्या-क्या चाहिएगा। तो सबसे पहले हम एक थाल ले लेंगे और ये मैंने ले लिए हैं गेहूं के दाने। गेहूं के दाने बहुत ज़रूरी हैं इस पूजा में, क्योंकि इस पूजा में गेहूं के आटे से बना ही भोजन खाया जाता है। गेहूं के दाने लेकर ही कहानी सुनी जाती है और इसी का दान पुण्य भी किया जाता है। तो हम गेहूं के दाने लेंगे, जो कि इस व्रत के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है। हाँ, अगर आपको नहीं मिलते तो कोई बात नहीं, लेकिन आप कोशिश कीजिएगा कि गेहूं ज़रूर हों आपकी पूजा में। तो यहाँ पे ये मैं गेहूं ले लूँगी और आप इस दिन गेहूं का दान करेंगे तो उससे भी बहुत फल मिलता है। और ये हम ले लेंगे कच्चा सूत। और आज के दिन जो है दशा माता की जब कथा सुनेंगे और डोरा लेंगे तो हम ये कच्चे सूत से ही डोरा बनाएंगे। दस तार का डोरा बनाया जाता है, वो भी मैं आपको बता दूंगी किस तरह से बनाना है। तो ये देखिए, ये हमें कच्चा सूत लगेगा जो कि पूजा में बहुत ज़रूरी है। इसी से हम परिक्रमा करते टाइम पीपल देवता को भी इस डोरे से ही परिक्रमा करेंगे हाथ में लेके। और ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे गणपति महाराज लिए हैं, सुपारी से गणपति महाराज बनाए हैं। यहाँ बहुत ही ज़्यादा शुभ होते हैं, ये पूजा में बिठाना है इन्हें हमें, और इनको ही विराजमान करके हम अपनी पूजा की शुरुआत करेंगे। तो ये हमने ले लिए हैं गणपति महाराज। आप चाहें तो गणपति की प्रतिमा भी ले सकते हैं। अब ये मैंने ले ली है हल्दी। हल्दी हमें ज़रूर चाहिएगी, दशा माता की जो कथा है उसमें हल्दी का प्रयोग किया जाता है, तो हम यहाँ पे हल्दी ले लेंगे। और अब ये मैं ले रही हूँ चावल, अक्षत। एकादशी को छोड़ के बाकी मोस्टली सभी पूजाओं में अक्षत ज़रूर चढ़ाए जाते हैं। और मैंने पहले भी अपनी वीडियोस में बताया कि जो आप चावल लेंगे पूजा में, वो पूरा चावल लेना है आपको, टुकड़े वाला चावल नहीं लेते हैं, उससे जो है पुण्य की जगह पाप लगता है। तो आप हमेशा जब भी पूजा में चावल लें तो साबुत चावल ही लें। तो ये हमने यहाँ पे चावल ले लिया है। साथ ही में यहाँ पे मैंने ये पे रोली ले ली है, तो हम रोली लेंगे साथ में। और रोली भी पूजा में बहुत ज़रूरी होती है, सुहाग की होती है। और दशा माता का व्रत सुहाग और दशा, अच्छी दशा के लिए ही किया जाता है। तो ये मैंने यहाँ मेहंदी ले ली है। आप चाहें तो इस तरह से ये कीप भी ले सकते हैं और सूखी मेहंदी का पाउच भी ले सकते हैं, लेकिन आप कुछ भी ले रहे हो बस वो कोरी होनी चाहिए, यूज्ड नहीं होनी चाहिए। पूजा में जो भी सामान आप यूज़ करते हैं वो हमेशा कोरा होना चाहिए, उतरा हुआ नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे ये मैं पैकेट ले लूँगी मेहंदी का। और ये देखिए, ये सुपारी ले लेंगे जो कि हम चढ़ाएंगे पूजा में, तो आप सुपारी भी ज़रूर लीजिएगा। और ये देखिए, ये मैंने पूड़े लिए हैं। आप चाहें तो दस पूरी बना सकते हैं और दस चम्मच हलवा भी रख सकते हैं, वो भी चलती है। लेकिन मैंने यहाँ पूड़े बनाए हैं क्योंकि इस दिन आटे का ही बना हुआ खाना खाते हैं और वो भी मीठा, नमक नहीं खाया जाता इस व्रत में। तो यहाँ पे मैंने पूड़े बनाए हैं। आप चाहें तो पूरी हलवा वगैरह बना सकते हैं। और जो हम मिनस के देंगे बायने के रूप में, वो भी हम पूड़े ही देंगे। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे पूड़े बना लिए हैं।
और जो नेक्स्ट चीज़ है वो है फूल। तो फूल आप अपनी मर्ज़ी से कोई से भी ले सकते हैं, कितने भी ले सकते हैं, जो आपको आसानी से आपके आसपास अवेलेबल हों आप वो फूल ले लीजिएगा। और अब हमने फूल ले लिए हैं। साथ साथ यहाँ पे मैं घी का दीपक ले रही हूँ। आप घी का दीपक ही लें, लेकिन अगर किसी कारणवश आप घी का दीपक नहीं जोड़ सकते तो कोई बात नहीं, आप तिल्ली के तेल का या तिल के तेल का दीपक भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने देसी घी का दीपक ले लिया है। साथ ही साथ ये मैंने धूप बत्ती ली है। आप अगरबत्ती भी ले सकते हैं, धूप बत्ती भी ले सकते हैं। धूप दीप दोनों दिखा के पूजा करते हैं हम लोग। तो यहाँ मैंने धूप ले ली है। साथ में ये मैंने ले लिया है कलावा मोली, जो कि पूजा करने के बाद हाथ वगैरह पे भी बांधा जाता है, बहुत शुभ होता है। और मतलब जो पूजा वगैरह करते हैं तो उसमें मोली कलावा हम लोग ज़रूर लेते हैं। तो ये मैंने कलावा लिया है। साथ ही ये मैंने कुछ खुले पैसे ले लिए हैं जो हम पूजा में चढ़ाएंगे। और ये देखिए यहाँ पे ये मैंने दस सिक्के लिए हैं। हम जब बायना निकालेंगे किसी भी घर की बुजुर्ग महिला को या बड़े बूढ़े को जब हम बायना करके देंगे तो हमें दस सिक्के और दस पूड़े ही देने हैं। लेकिन अगर आप पूरी बना रहे हैं तो आप दस पूरी और उस पर दस चम्मच हलवा रख के और दस सिक्के देंगे। तो जो भी हम करेंगे आज हमें दस दस के ही क्रम में करना है। और ये देखिए मैंने कुछ फल ले लिए हैं, जो भी आपके पास घर पे फल रखे हों वो ले लीजिए, या इजीली आपको जो भी मिल जाए। तो मेरे पास ये अनार और आम है तो मैं ये ले रही हूँ आज। ये देखिए मैंने ये रख लिए हैं। और ये देखिए इस तरह से आप अपना थाल तैयार कर लीजिएगा। और साथ ही में मैंने ये लिया है एक लोटा जल। ये जल लेंगे हम। और आप जब भी पूजा में कोई जल लेते हैं उसमें थोड़ा सा आप गंगा जल डाल लीजिए करिए, उससे हमारा जल बिल्कुल पवित्र हो जाता है। तो यहाँ पे हम ये जल ले रहे हैं। तो वैसे तो दशा माता की जो पूजा है, कथा है, वो पीपल के पेड़ के नीचे बैठकर ही करनी चाहिए। लेकिन अगर आप किसी कारणवश पीपल के पेड़ के नीचे नहीं बैठ पा रहे हैं, नहीं बाहर जा पा रहे हैं, तो मैं आपको आज घर पर ही किस तरह से पूजा करेंगे हम लोग दशा माता की, वो बता रही हूँ। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे मैंने घर की ही पूजा सामग्री एकत्रित करी है और हम घर पे कैसे करेंगे वही मैं आपको डिटेल में बताने वाली हूँ। और यह व्रत है जो दशा माता का, वो चैत्र मास में कृष्ण पक्ष की पड़वा से लिया जाता है, यानी कि दुल्हंडी वाले दिन से लिया जाता है। और ये अपने जीवन काल में एक बार जब ले लेते हैं तो उसके बाद पूरे जीवन काल करते ही रहते हैं इसे। और आप पूरे साल भी डोरा पहन सकते हैं, नहीं तो आप रख सकते हैं कहीं उठा के। और दस दिन के दस दिन भी कई लोग व्रत करते हैं और कुछ लोग सिर्फ एक दिन, सिर्फ दस्ते वाले दिन व्रत करते हैं और इसका कभी उद्यापन नहीं होता है। और ये देखिए मैं आपको ये दिखा देती हूँ। और ये पांच पान के पत्ते भी आपको ज़रूर चाहिएंगे पूजा में, तो आप इस तरह से ये पांच पान के पत्ते भी ज़रूर ले लीजिएगा, ये भी बहुत ज़रूरी हैं। और पीपल का इस दिन बहुत ज़्यादा पूजन आदि किया जाता है, पीपल बहुत ज़रूरी होता है आज की पूजा में।
तो यहाँ मैंने पान के पत्ते ले लिए हैं। और इस व्रत का क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कभी उद्यापन नहीं होता है, तो आप इसमें अगर मान लीजिए बड़े हो के आपसे नहीं की जा, किया जा रहा है ये व्रत किसी कारणवश हारी बीमारी की वजह से, तो आप इस व्रत को अपने आगे मतलब किसी को दे सकते हैं। जैसे आप अपनी बहू वगैरह को या किसी को इस व्रत को आगे दे सकते हैं, फिर वो इस व्रत को कंटिन्यू करेंगे। लेकिन इस व्रत को जो है पूरी उम्र किया जाता है और इसका कोई उद्यापन नहीं होता है। और इसी तरह से आप इस व्रत को कर सकते हैं। और ये घर की दशा सुधारने के लिए किया जाता है। घर में जैसे कभी कभी काम नहीं बन रहे होते या दशा खराब चल रही होती है, तो अगर ये व्रत करते हैं तो घर में सुख समृद्धि आती है, शांति बनी रहती है, घर की दशा दिनों दिन अच्छी हो जाती है और सुहाग भी बढ़ता है। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगी और घर में बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी मैं आपको किस तरह से आप घर में ही दशा माता की पूजा कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।